पियम होदी का धन्वाद हमारे रिष्टे लगातार हो रहे मजबूत भारत दोरे से पहले बोले आस्ट्रेलिया आई पियम अमेश शाह का उत्व ठाकरे पर वार बोले शिफ सेना मामले में सच्चाई की चीट हुई है नितीश कुमार पर गिरी राज सिंग का तंज बोले वह कभी अपनी राज नैतिक बिश्वन तो नहीं बना पाई बीबीसी पर आईकर सर्वे मामले में भड़के तेजस्वी यादो बोले भारत को नाथुराम गोडसे का देश बनाना चाहती है बीजेपी सियम नितीश कुमार का कॉंग्रेस को ओफर कहा साथ लड़े चुनाओ बीजेपी जाएगी नमस्कार मैं हूँ मयूरी सिर्वास्तव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है उत्तपरदेश की बड़ी खबरों का खबर गाज़ेपूर से है जहां जमानिया में महराज सुहेल देव जयानती कारिक्रम में सुबस्पा आध्यक्ष ओम प्रकास राजबर पहुचे थे और उन्होंने सपा से महिला नेता रोली मिश्रा रिच्चा सिंग को निकालने पर ओम प्रकास राजबर ने कहा कि सपा मे वही जो अखिलेश कहे वही सही इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सपा में अपनी बात कहने का किसी को कोई हक नहीं है साथ ही अबदुल्ला आजम की बिधाय की जाने पर ओपी राजबर ने कहा यह अदालत का फैसला है कि जिस पर कोई उंगली नहीं उठा सकता इतिहास नहीं जानता अपने बुज़ुर्गों की कदर नहीं करता वो समाज कभी तरकी नहीं करता आप लंबे समय थे आप लेख रहे हैं कि 20 साल हो गया मुझे महराजस सुहेल देव जी के इतिहास को उजागर करते करते आज देश के प्रधान मंतरी देश की राष्टपती से लेकर के सारी लोगों के दिमाक में देश की 140 करोड आवादी में भी महराजस सुहेल देव जी की आवाज चाए वो बिहार हो चाए आपका बंगाल हो चाए महराष्टा हो पुरे देश में आवाज गुझने लेगे उसी कड़ी में हम याद दिलाते रहते हैं कि तुकि लंबे समय के बाद इतिहास को जागर हुआ है तो इनको बारत देश की राइबरेली के गदा गंज थानव शे पती पतनी में किसी बात को लेकर बिवाद हुआ था बिवाद इतना बढ़ गया कि महिला को ये सक्त कदम उठाना पड़ा खबर बदायू से है जहां महासिवरात्री के पावन पर भक्तों में काफी उतसा देखने को मिला और पटनाफ शुव मंदिर पर हजारों की संख्या में भगवान शंकर के भक्तों ने हर हर महादेव के नारे लगाए बतादे इस दोरान सुरक्षा विवस्था के भी पुखता इंतर्जाम किये गए और चपे चपे पर पुलिस बल्की तैनाती की गई प्छाट आता जिए पिस प्रिकार की आसता रखती है आप या आस्द चिरू यहिए ध्यू-शच्छा कितनी साल होगी को आदे से हैं जहां तेज रफ्तार बाइक सवारों ने कैंटर को कुचल दिया बता दें शिकार होने वाले तीन युवक कोत वाले देहात शेत्र के बताये जा रही है वहीं मौके पर पहुचे पुलिस मामले की जाच कर आगे की करवाई में जुड़ गई है साध साथ बजे सुचना प्राथ हुए कि थाना औरंगा बाग छेत्र में एक बाइक और कंटीनर के एक्चिज़ेंट हो गया है जिसमें तीन लोगों की मुट्पी हो गई है यह गायल हुआ है गायल को विजिनेस पताल हिलाज के लिए बेद दिया गया है कंटेनर और कंटेनर के चालों को इराजत में ले लिया गया है बाकि आगे की विदी करवाई के जारे हैं कि उत्ताय प्रदेश की खबरों में इतना ही देज़ुन्या की तमाम खबरों के लिए बने रहे प्राइम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार